नमस्कार, आप देख रहे हैं Recent India. आज हम आए हैं विशंभरपुर पंचायत के वार्ड नंबर तीन संझा गांव में, जहां युवाओं में काफ़ी जोश देखने को मिल रहा है और हम आज जायजा लेंगे, छठ घाट की तैयारी कर रहे युवाओं से बात करेंगे और देखेंगे कि इन लोगों का क्या कहना है। और छठ घाट में काफ़ी लगन से ये लोग लगे हुए हैं और यहाँ पर युवाओं में काफ़ी जोश है। हर साल यहाँ छठ घाट की तैयारी की जाती है और सफाई की जाती है, लेकिन बाढ़ की पानी आने के कारण आप देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा आपको देखने को मिल रहा होगा। दिखाइएगा कैमरा पर्सन से कहना है। हाँ तो हम बात करेंगे यहाँ सामाजिक कार्यकर्ता गोलू जी से, जो छठ घाट में लगे हुए हैं सफाई में और कुदाल लिए हुए हैं कंधा पर। और देखिए आप इनसे क्या जानकारी मिलती है, बताएंगे। हाँ गोलू जी, तो बोलिए। Recent India पर।
बस हम लोग सब सर सफाई कर रहे हैं। कल छठ का पहला अर्घ है। बस हर एक साल ऐसे ही साफ सफाई होता है।
मतलब आप बाहर से बाहर से आप शहर से आए हुए हैं छुट्टी लेकर।
सब लोग हम लोग लागे हुए हैं। हाँ हाँ छुट्टी लेकर आए हैं।
आप कहे कि पहले बाहर गए हुए थे, ठीक है।
हाँ जी।
छठ घाट के लिए स्पेशली आए हुए हैं।
जी जी।
तो अभी आप क्या कहना चाहेंगे छठ घाट का?
बस तैयारी हो रहा है, सर सफाई हो रहा है, बस मिट्टी का माटी भरा रहा है।
माने हम सरकार से मांग कर सकते हैं कि यहाँ पर छठ घाट का निर्माण जल्द से जल्द करवाया जाए, ठीक है, ताकि आगे से इतना कचरा सफाई न करना पड़े और बाढ़ की स्थिति को देखते हुए यहाँ छठ घाट का बनवाना जरूरी है, ठीक है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी। जी।
धन्यवाद गोलू जी आपका। और यहाँ बात करेंगे हम सामाजिक कार्यकर्ता देवेंद्र ओझा जी से, जो कि छठ घाट के सफाई में लगे हुए हैं और ये क्या कहना चाहेंगे छठ घाट के विषय में, इनसे बात करते हैं।
रोशन जी, सर्वप्रथम तो आपके Recent India चैनल को मैं बहुत बहुत धन्यवाद दे रहा हूँ कि आज आपने उस चीज़ पे प्रकाश डालने का कोशिश किया है जिसको आज तक कोई जनप्रतिनिधि अभी तक इस क्षुब्ध जगह, आज की जो स्थिति है इसको हम क्षुब्ध ही बोलेंगे, कोई भी जनप्रतिनिधि इस पे आज तक प्रकाश डालने का कोशिश नहीं किया है। ये हमारे लिए भी और यहाँ के हमारे जितने बुद्धिजीवी लोग हैं उनके लिए भी काफ़ी शर्म की बात है। और <clears throat> यहाँ जो छठ घाट की स्थिति है, काफ़ी दिनों से छठ व्रतियों के लिए कष्ट का सामना करना पड़ता है। उनको अर्घ देने में काफ़ी तकलीफ होती है, आने जाने में काफ़ी तकलीफ होती है। एक उम्मीद की किरण जगी थी जब इस गांव से, इस वार्ड से <clears throat> हमारे दो दो तीन तीन जनप्रतिनिधि हुए, तो एक उम्मीद की किरण जगी थी कि आने वाले दिन में हम लोग छठ व्रतियों का यहाँ पे काफ़ी सुविधा मिल सकती है, एक छठ घाट का निर्माण हो सकता है। लेकिन आज पाँच साल बीत गए, हमारे जनप्रतिनिधि इस पे थोड़ा सा भी विचार विमर्श अभी तक नहीं किए। और आपके जी बोलिए।
हम आपको रोकना चाहेंगे, रोकना चाहेंगे। हम विकास के मुद्दों पर जब बात हो रही है तो हम सबसे पहले दिखाना चाहेंगे छठ घाट यहाँ पहले से होता आ रहा है और उसका एक नज़ारा हम दिखाना चाहेंगे अपना कैमरा पर्सन के साथ में।
कि वो दिखाने का काम करें, जो आज से नहीं कई पीढ़ियों से छठ घाट चलता आ रहा है और छठ घाट पर एक काम जो किया गया है बहुत ही शर्मनाक है और आस्था के नाम पर खिलवाड़ किया गया है, जिसको दिखाने का काम करेंगे कैमरा पर्सन। और यहाँ छठ घाट पहले हुआ करता था, यहाँ छठ घाट पहले हुआ करता था, जहाँ नाले की गंगा बहाने का काम किया गया है यहाँ के जनप्रतिनिधियों के द्वारा। और भविष्य में यहाँ क्या घाट का निर्माण होगा और कहाँ घाट का निर्माण होगा वो तो भविष्य में समय बताएगा, लेकिन जनप्रतिनिधियों ने जो आस्था के नाम पर खिलवाड़ किया है उनको कभी ना कभी या कहीं ना कहीं जनता माफ़ नहीं करेगी। और आपसे फिर जानना चाहेंगे कि आप इस नाले से कितना संतुष्ट हैं कि छठ घाट जो कि बहुत पहले से होता आ रहा है और वहाँ पर नाला गिराने का काम राजनीतिक कहिए, साजिश कहिए या जनप्रतिनिधियों की मनमानी कहिए, जो कहिए वो कम ही है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
रोशन जी, आपने जो नाला का प्रश्न किया, ये हंड्रेड परसेंट नहीं, हंड्रेड वन परसेंट आपने सही प्रकाश डाले हैं इस पर। ये विचारणीय प्रश्न है। और आपने जो प्रकाश डाला कि यहाँ पे पहले छठ हुआ करता था, ये बिल्कुल सही बात है। हम लोग जब इस गांव में बचपन से देखते आ रहे हैं कि यहाँ पे हम लोग छठ घाट को साफ़ करते थे। हमसे जो बड़े लोग थे हम लोग उनके साथ मिलकर छठ को साफ़ किया करते, छठ घाट को साफ़ किया करते थे। लेकिन आने वाला तो कुछ दिन पहले इस घाट को इस तरह परिवर्तन कर दिया गया कि हमारा एक छठ पर्व पवित्रता के नाम पे बहुत बड़ा पर्व हम लोग को हिंदी भाषी के लिए माना गया है। लेकिन यहाँ हमारे जनप्रतिनिधि के द्वारा ये ऐसा काम कर दिया गया जहाँ जिसको आप दिखा चुके हैं, जो पूरे मोहल्ले का पानी को ला करके, पूरे गंदगी को ला करके ठीक वहीं पे उसका पानी गिरने का रास्ता बनाया गया है, जहाँ पे छठ व्रतियाँ छठ किया करती थी, जिसके वजह से छठ व्रतियों को पवित्रता में काफ़ी सोच दिक्कत आएगी और सोचना पड़ रहा है, जिसके वजह से हम लोग हर साल आप जहाँ खड़े हैं हम लोग इस साइड में छठ किया करते थे, लेकिन इस नल के पानी के निकास की वजह से आज हम लोग विपरीत दिशा में हमारे हमारे वार्ड के युवा जो भी इस काम को लग करके किसी तरह मेहनत करके एक घाट का निर्माण कर रहे हैं, ताकि यहाँ दस व्रतियाँ छठ आकर के अपने पवित्रता महापर्व पर आकर यहाँ अर्घ दे सके, सुबह और शाम का जो अर्घ होता है यहाँ पर दे सके।
दिक्कत आएगी।
इसमें हमारे इस वार्ड का, हमारे इस टोला का, हमारे इस घर का युवा, जो भी युवा वर्ग के बच्चे हैं, इनको मैं काफ़ी धन्यवाद देता हूँ। नहीं तो आज की स्थिति ऐसी ऐसी थी कि अगर युवा वर्ग हमारे दस युवा वर्ग यहाँ पे नहीं आते तो हमारे छठ व्रतियाँ अपने अपने घर में अर्घ देना पड़ता।
हम संझा पुल के नीचे हैं। इनकी बातों से ऐसा लग रहा है कि जो चीज़ भी हुई है राजनीति के तहत अगर हुई है तो मैं उन जनप्रतिनिधियों से यह सवाल करता हूं कि आपने जो यह काम किया है, पूजा, छठ पूजा, महापर्व, आस्था के नाम पर जो खिलवाड़ किया है या खिलवाड़ करने का काम किया है, उस पर जनता आपको माफ नहीं करेगी। और इस नाले का निर्माण आपने जो किया है उसके लिए और भी जगह है, नदी के किनारे और भी आगे पीछे बहुत सारे जगह थे, लेकिन आपकी मानसिकता यह दर्शाती है कि आप बदले की राजनीति करते हैं और साजिश की राजनीति करते हैं और डिवाइड एंड the rule, फूट डालो शासन करो की राजनीति करते हैं।